तो ये देसी तरीके के raita आपको बहुत ही टेस्टी लगेंगे फ्रेंड्स। काज परोज में जाते हैं हम लोग तो बोलते हैं पता नहीं कैसे कार्य वाले बनाते हैं, तो बिल्कुल ये फंडा है कि वो लोग हींग और Banarsi raai से जो बनाते हैं क्या मुंह में लगते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। video शुरू करने से पहले आप लोग से अनुरोध है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। तो आज हम सबका पसंदीदा बनाएंगे lauki ka raita. जो raita सुनते ही मुंह में बहुत पानी आते हैं फ्रेंड्स। आपको lauki कुछ इस तरह से लेना है जो इनमें बीज ना हो और इनसे पता चलेगा कि डंठल कटा ना हो और डंठल हरा हो तो हमारी lauki फ्रेश ताज़ा है। अगर घर का फड़ा है तो, तो कोई बात नहीं। तो चलिए इनका हम सबसे पहले छिलका उतारेंगे। देखिए कितना सॉफ्ट है इनका छिलका, आपको दिखाते हैं। देखिए इसी तरह से lauki होना चाहिए और हम छिलका इनका पूरी तरह से उतार लेंगे इस तरह से और धो लेंगे। तो हम यहाँ पे lauki को अच्छे से धो लिए हैं। अब धोने के बाद इनको आपको क्या करना होगा कि आप इनको कद्दूकस कर ले अच्छे से। आप चाहे तो दो टुकड़े में कर सकते हैं, लेकिन हम बस पूरा ही इस तरह से कद्दूकस करेंगे। यहाँ पे बहुत अच्छे से हम कद्दूकस कर लिए हैं, आप देख सकते हैं बहुत ही बारीकी और लच्छेदार भी हुए हैं। तो आइए हम आपको दिखाते हैं यहाँ पर। तो देख सकते हैं बिल्कुल हमको इसी तरह से चाहिए और इन्हें धोना नहीं है और ना ही इनका पानी निचोड़ने का आपको ज़रूरत है। तो चलिए आगे का प्रोसेस हम देखते हैं। तो आगे के प्रोसेस में हम ले लिए हैं पैन। पैन में हम लेंगे ये lauki. lauki में आपको कोई भी तेल ऑयल नहीं लेना है। और जो कार्य प्रोज में जो बनते हैं पार्टी उटी में ना फ्रेंड्स, तो इसी तरह से बनते हैं, उनमें कोई ऑयल नहीं रहते हैं। बस थोड़ा सा इनमें नमक डाल दें ताकि ये अच्छे से गल जाए और चम्मच से चला दें। और एकदम गैस को हम मीडियम रखेंगे, ढक करके इस तरह से लेट से ढक दें और गैस को मीडियम रहने दें जब तक ये अच्छे से पानी छोड़ के पक न जाए। इनका पानी सूखना चाहिए। तो चलिए देखते हैं आगे का प्रोसेस। तो बीच बीच में आप इनको देखते रहिएगा कुछ इस तरह से। तो देखिए यहाँ पे lauki बहुत अच्छे से कद्दू गलना शुरू हो गए हैं। तो चलिए इन्हें और हम दो से तीन मिनट पकने देते हैं ढक करके। तो आइए हम देख लेते हैं इनको अच्छे से। अब ये बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो गए हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से इनका पानी सूख गए हैं। तो आगे आपको कुछ नहीं करना है, गैस कर दीजिए ऑफ और इनका किसी पंखे के हवा में, मतलब पंखे में रख दीजिए ताकि ये ठंडा हो जाए। यहाँ पर हम lauki को अच्छे से ठंडा कर लिए हैं कद्दू को, देखिए। और इस तरह से चाहिए थोड़ा सा मॉइस्चराइजर इनमें जो है चाहिए हमें। तो इस तरह से अब हम ले लिए हैं। यहाँ पे लीजिएगा, आपके पास अगर काला वाला राई है तो उनको ले लीजिएगा, नहीं तो Banarsi raai से बहुत ही अच्छे होते हैं। तो थोड़ी सी झांस भी आती है, जो झांस बोलते हैं ना, तो इनको हम भून के पीस लिए हैं। ये Banarsi raai के होते हैं। एक चम्मच Banarsi raai, आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और तीन हरा मिर्च बारीक कटा हुआ और आधा इंच अदरक का टुकड़ा कद्दूकस कर लिए हैं हम इनको। और यहाँ पे एक चम्मच काला नमक, इनसे चटपटा और स्वादिष्ट लगते हैं। और थोड़ा सा हम आधा छोटा चम्मच के करीब नमक, यानी कि सफ़ेद वाला, सबको मिला लेते हैं इनको अच्छे से। अभी हम दही नहीं मिलाएंगे, तो चलिए पहले मिला लेते हैं इनको अच्छे से। यहाँ पर सारे मसालों को मिला लिए हैं और यहाँ पे हम लिए हैं दही, ये घर का दही है। इनका पानी हम एक कपड़े में बांध करके टांग दिए थे तो सारा पानी निकल गया कि ज़्यादा पतला raita नहीं लगते हैं। देसी तरीके से जो भोज होते हैं ना, उनमें ज़्यादा पतला raita नहीं देखिएगा। तो देखिए कितना फ्रेश लग रहे हैं। अब हम दही को अच्छे से मिला लेते हैं यहाँ पर, बिल्कुल देसी तरीके से एकदम भोज वाले, जो कि मुंह में डालते ही चटपटा स्वाद क्या लगेगा फ्रेंड्स। तो इस तरह से दही को मिला ले। तो वैसे तो ये raita बिल्कुल तैयार है, आप देख सकते हैं। कांच पड़ोस में बिल्कुल इसी तरह से मिलते हैं, पूरी पुलाव के साथ जो मिलते हैं ना फ्रेंड्स, सारे सब्जी एक और और ये raita एक और। लोग raita मांग मांग कर खाते हैं, तो आप खा सकते हैं, बिल्कुल रेडी है। लेकिन इनको और खूबसूरत करने के लिए चलिए आगे का प्रोसेस थोड़ा दिखा देते हैं कि कैसे करना है। तो यहाँ पे थोड़ी और स्वादिष्ट बनाने के लिए हम ले लिए हैं तड़का पैन। तड़का पैन में मात्र एक चम्मच तेल लेंगे, इतना से ज़्यादा मत लीजिएगा। और इसमें तेल को गर्म होते हैं तब तक हम लेंगे आधा छोटा चम्मच Ajwain. इनके साथ कलौंजी भी पड़ते हैं लेकिन हम नहीं लिए हैं, तो Ajwain ले लेते हैं। और थोड़ा सा अगर पसंद है तो बस थोड़ा सा ले लीजिए ये Hing चुटकी भर। और यहाँ पे Banarsi raai भी हम लेंगे, बस हाफ टी स्पून, एकदम छोटा सा लेंगे हम। देखिए तो सबको हम तड़कने देते हैं तड़का को। तो तड़का बहुत अच्छे से तड़क गए हैं। अब चलिए हम तड़का लगा लेते हैं। चलिए देखिए कितना बढ़िया से तड़का लगने के बाद ये और खूबसूरत हो गए हैं। और यहाँ पे थोड़ी सी और खूबसूरती के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च इन पर छिड़क दे इस तरह से। तो ये देखिए कंप्लीट raita बनकर हो गए हैं तैयार। और पुदीने के पत्ते से इन्हें कर दे गार्निश। तो देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स, ये हमारा raita बनकर तैयार हो गया एकदम देसी तरीके से और बहुत ही टेस्टी, लाजवाब। तो चलिए मिलते हैं इसी तरह से एक नए video लेकर के। अगर video अच्छी लगे फ्रेंड्स तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो तब तक के लिए thank you.